हम्म तो <clears throat> देखते हैं क्वेश्चन नंबर irodov का 1.132। इस क्वेश्चन नंबर में मैंने रेड लाइन कर रखा है सेंट्रल और इक्विपोटेंशियल वर्ड को। वो क्यों कर रखा है? सेंट्रल फोर्स को अगर आपको प्रूफ करना है तो पहले इक्विपोटेंशियल सरफेस की इक्वेशन निकाल लो, अपने आप प्रूफ हो जाएगा अगर सर्कल आई है, स्फेयर आई। इस क्वेश्चन में पोटेंशियल ENERGY का एक्सप्रेशन दिया है और पूछा है कि फील्ड सेंट्रल है या नहीं है। दूसरे पार्ट में बोला है कि इक्विपोटेंशियल सरफेस का शेप बताइए, और फिर बोला है कि मैग्नीट्यूड फोर्स एफ होगा उस सरफेस का शेप बताइए उस, ठीक। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आ, इसमें ए पार्ट करने से पहले बी पार्ट पर फोकस करोगे तो ए पार्ट खटाक से हो जाएगा, मतलब इक्विपोटेंशियल सरफेस की equation. Now what is equipotential surface? Equipotential surface वो होती है जिस पर पोटेंशियल हर पॉइंट पर सेम होता है और ये हमेशा फोर्स के परपेंडिकुलर होती है। तो in case of central force it must be a sphere और सर्कल, ठीक। तो यहाँ की अगर मैं बात करूँ तो बहुत सिंपल सा काम बनेगा कि पोटेंशियल आपको ऑलरेडी पोटेंशियल दिया हुआ है, देखिए पोटेंशियल ENERGY दी हुई है, और इस ENERGY को अगर मैं कांस्टेंट से इक्वेट कर दूं बच्चों तो सीधा सीधा जो इक्वेशन आ रही है वो इक्विपोटेंशियल सरफेस की तो आ रही है। तो x square upon root beta plus का whole square plus y square upon root alpha, मैंने अल्फा बीटा से डिवाइड कर दिया, ठीक है। एक नया कांस्टेंट कह सकते हैं सी वन, क्यों भाई कहा जा सकता है। और आप चाहें तो इस कांस्टेंट को भी अंदर ले सकते हैं, आप इस कांस्टेंट को अंदर लेंगे तो भी काम हमारा बन जाएगा। इस कांस्टेंट को अंदर ले लेंगे तो हमें ये पता चल जाएगा कि क्या वैल्यू है। तो कांस्टेंट सी वन को भी अंदर ले लेते हैं या सी वन स्क्वायर लिखते हैं और हम कह देते हैं x square upon c one root beta का whole square plus y square upon c one root alpha का होल स्क्वायर बराबर वन, ठीक। तो ये किसकी इक्वेशन है बच्चों? इलिप्स की इक्वेशन है। इलिप्स की अगर ये इक्वेशन है और अलग अलग सी वन की वैल्यू पर सेमी मेजर एक्सिस और सेमी माइनर एक्सिस की वैल्यू अलग अलग होगी तो जाहिर सी बात है कि जो फोर्स है वो सेंट्रल तो नहीं हो सकता, क्योंकि इसके इलिप्स के सारे नॉर्मल एक ही पॉइंट पर तो कट करते नहीं है, और नहीं कट करते हैं तो सेंट्रल फोर्स नहीं होगा, ठीक। तो बी पार्ट भी ख़त्म हो गया और ए पार्ट भी ख़त्म हो गया। बी पार्ट में ये आंसर है और ए का आंसर हो जाएगा नो। हाँ, अब मैग्नीट्यूड कांस्टेंट वाला क्वेश्चन करूं, बहुत ही सिंपल है। यू दिया हुआ है आपको माइनस, तो u alpha x square plus beta y square है, तो फोर्स की वैल्यू बच्चों क्या आ जाएगी?
Minus two alpha x i cap minus two beta y j cap, और वो formula del u by del x वाला वो यूज़ कर लो। मैग्नीट्यूड बच्चों कितना होगा इसका, फोर्स का हो जाएगा टू, टू बाहर ले लेते हैं, root over alpha square x square plus beta square y square बराबर नया कांस्टेंट सम के बोल देते हैं, ठीक। तो यहाँ से क्वेश्चन आ जाती है अल्फ़ा स्क्वायर, इसको भी थोड़ा सा अरेंज करें तो x square by beta square plus y square by b alpha square बराबर नया कांस्टेंट के वन स्क्वायर, और फिर से इक्वेशन आ जाती है x square k one beta का whole square plus y square k one alpha का होल स्क्वायर बराबर वन। यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स जिसका कांस्टेंट है ना उसकी भी इक्वेशन एलिप्स होगी, लेकिन सेमी माइनर एक्सेस और सेमी मेजर एक्सेस में थोड़ा डिफरेंस है। यहाँ पर ये root alpha c root alpha और सी रूट बीटा होगी, और जबकि यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर के कुछ नया कांस्टेंट भी बोल सकते हैं और ये कह सकते हैं कि ये अल्फ़ा और बीटा के प्रोपोर्शनल होगी, ये के वन अल्फ़ा होगा, उल्टा लिख दिया मैंने, हाँ, ये के वन, ये के वन बीटा होगा और ये के वन अल्फ़ा होगा, ठीक। ऐसे यहाँ पर थोड़ा उल्टा लिख दिया है मैंने। ये बच्चों एक्स, अगर इसको एक्स एक्सेस ले रहे हैं तो ये रूट बीटा आ जाएगी और ये वाला सी रूट अल्फ़ा हो जाएगा, ठीक। तो ये है इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। उम्मीद करता हूँ मैं आपको समझा पाया हूँ। कोई बात समझ में नहीं आई है तो कमेंट सेक्शन पे मेंशन करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सोल्यूशन के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।